नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Kisan. मैं हूं एआई कृष और आज हम कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। कर्नाटक के किसान मूंग की पकी फसल की तुड़ाई कर लें। कर्नाटक के किसान इस समय सूरजमुखी की बुवाई कर सकते हैं। बुवाई से पहले इनके बीजों को उपचारित जरूर कर लें। कर्नाटक में किसान अरहर के खेतों को खरपतवार से मुक्त रखें। साथ ही यहाँ के किसान मूंग और उड़द को फफूंदी रोग से बचाने के लिए हेक्साकोनाजोल का छिड़काव कर लें। कर्नाटक में सोयाबीन में तना मक्खी के नियंत्रण के लिए इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे कर लें। वहीं यहाँ बैंगन में फल छेदक कीट की रोकथाम के लिए किसान फेरोमोन जाल लगा लें। कर्नाटक में किसान टमाटर के खेतों में पानी जमा न होने दें। तेलंगाना में इस समय धान की बुवाई की जा सकती है। तेलंगाना में कपास में रस चूसक कीट के लिए नीम के तेल का छिड़काव कर लें। यहाँ के किसान मक्का में फॉल आर्मी वर्म के नियंत्रण के लिए जरूरी दवाओं का छिड़काव कर लें। तेलंगाना में सोयाबीन में सफेद मक्खी के नियंत्रण के लिए जरूरी कीटनाशक छिड़क लें। साथ ही यहाँ मूंगफली में तना सड़न रोग के नियंत्रण के लिए हेक्साकोनाजोल का स्प्रे कर लें। तेलंगाना में मिर्च में थ्रिप्स की रोकथाम के लिए जरूरी दवाएं छिड़क लें। वहीं यहाँ तोरई में रस चूसक कीट के लिए किसान कीटनाशक छिड़क लें। आंध्र प्रदेश के किसान धान और मक्का के खेतों को खरपतवार से मुक्त रखें। आंध्र प्रदेश के किसान दालों में चूसक कीट के नियंत्रण के उपाय कर लें। यहाँ मूंगफली में पत्ती धब्बा रोग की रोकथाम के लिए हेक्साकोनाजोल का छिड़काव कर लें। आंध्र प्रदेश में ही कपास में रस चूसक कीट के नियंत्रण के लिए इमिडाक्लोप्रिड का छिड़काव कर लें। इसी तरह कृषि और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।